आज Vedic maths की सीरीज में मैं सिखाऊँगी कि अल्जेब्रिक polynomials को कैसे डिवाइड करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग डिवाइड करेंगे आपके बाइनोमियल से, लेकिन ये लीनियर बाइनोमियल है, इसमें x raise to power one है, यानी पहले अध्याय में हम लोग डिवीजन में पावर वन से करेंगे, इसके बाद आगे इसको बढ़ाते जाएँगे। ठीक है, तो आज मैंने डिवीजन लिया, एग्जाम्पल देखिए, seven x square plus five x plus three divide by x minus one. ठीक है, हम लोग सबसे पहले कोफिशिएंट्स लिखेंगे एक्स स्क्वायर का, एक्स का लिखेंगे और ये कांस्टेंट। ठीक है, हमको डिवाइड करना है एक्स माइनस वन से, यानी यहाँ पर आपका ये क्या है, माइनस वन, कांस्टेंट टर्म क्या है, माइनस वन। देखिए बहुत आसान है, इस माइनस वन का इस माइनस सेवन में मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर आएगा minus seven, seven into minus one minus seven. अब फिर इसी का मल्टीप्लाई इसमें जब हम लोग सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, फाइव, यहाँ साइन चेंज होता है माइनस, ये हो जाएगा ट्वेल्व। ठीक है, अब ट्वेल्व का मल्टीप्लाई माइनस वन में करते हैं तो क्या होता है, माइनस ट्वेल्व, और फिर सब्ट्रैक्ट करते हैं तो साइन चेंज हो जाता है तो ये हो जाएगा फिफ्टीन। देखिए इसके आगे डिवीजन नहीं जाएगा क्योंकि यहाँ आकर बंद हो जाता है। तो यहाँ जो क्वोशेंट होगा वो आपका होगा seven x plus twelve, seven x plus twelve, और ये हो जाएगा remainder, remainder equal to fifteen. इतना आसान है इसको डिवाइड करना। फिर इसी डिवीजन को मैं देखो दूसरा करती हूँ, एग्जाम्पल नंबर टू। अगर नहीं समझ में आ रहा है, seven x square plus five x plus three, इसको हम लोग फिर डिवाइड करेंगे एक्स प्लस वन से। देखिए डिफरेंस देखिए, plus one and minus one. ठीक, अब एक्स प्लस वन से डिवाइड करेंगे तो हमको वन यहाँ लेना है कांस्टेंट टर्म, और ये हो जाएगा सेवन फाइव थ्री। अब वन का मल्टीप्लाई किसमें करना है, सेवन में, वन इंटू सेवन, और उसको यहाँ लिखना है और सब्ट्रैक्ट कर देना है, तो five minus seven minus two. अब माइनस टू में वन का मल्टीप्लाई, ये क्या हो जाएगा, one into minus two minus two. फिर साइन चेंज होके ये क्या हो जाएगा, three plus two five. Division में यही होता है, सब्ट्रैक्ट करना होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा, क्वोशेंट हो जाएगा सेवन एक्स माइनस टू, और जो रिमाइंडर होगा वो लास्ट वाली डिजिट फाइव। तो ये तो क्वाड्रेटिक को हम लोग लीनियर से डिवाइड कर रहे थे। अब हम लोग फिर थर्ड एग्जाम्पल में देखिए आपको क्यूबिक लेते हैं। अब हम लोग किसी को भी डिवाइड कर सकते हैं, कितनी भी पावर रहेगी, हम लोग लीनियर बाइनोमियल से। ठीक है, इसको हम लोग डिवाइड करेंगे x minus two से। ठीक, कोफिशिएंट लिखने हमको वन सेवन सिक्स फाइव और x minus two से डिवाइड करना है तो यहाँ पर क्या लिया जाएगा, माइनस टू। अब देखिए माइनस टू का मल्टीप्लाई वन में करके यहाँ आएगा माइनस टू, ठीक है, ये साइन चेंज हो गया, यहाँ क्या हो जाएगा नाइन। अब two into nine minus eighteen, again sign change, eighteen plus six twenty four, फिर twenty four into minus two minus forty eight, फिर sign change, this is equal to the fifty three. तो ये जो लास्ट का होता है ये क्या हो जाता है, रिमाइंडर, और ये होता है क्वोशेंट। तो अब हम लोग कैसे लिखेंगे, क्वोशेंट हो जाएगा इसका वन यहाँ से लेंगे x square plus nine x plus twenty four. क्यों ले रहे हैं एक्स स्क्वायर का यहाँ से कोफिशिएंट, क्योंकि ये क्यूबिक है और ये है मोनोमियल, सॉरी लीनियर, और यहाँ पर रिमाइंड हो, रिमाइंडर हो गया फिफ्टी थ्री। ठीक है, और दिखाते हैं, एक दो एग्जाम्पल और देते हैं आपको, उससे क्लियर समझ में आएगा। फिर कोई एक एग्जाम्पल लिख लेते हैं। Suppose x cube minus x square plus seven x plus three, और इसको डिवाइड हमको करना है सपोज एक्स माइनस थ्री से। तो सबसे पहले हमको माइनस थ्री यहाँ हो जाएगा और डिवाइड किसको करना है, देखिए वन कोफिशिएंट एक्स क्यूब का वन, इसका माइनस वन, इसका सेवन और ये कांस्टेंट है थ्री। क्योंकि देखिए यहाँ पर हम लोग रिमाइंडर कांस्टेंट से क्यों ले रहे हैं, क्योंकि ये लीनियर है, पावर वन है, तो नेचुरली जो नंबर आएगा वो लास्ट में क्या हो जाएगा, रिमाइंडर। और अगर ये क्वाड्रेटिक होगा तो हम लोग यहाँ से रिमाइंडर लेंगे, वो मैं बाद में बताऊंगी, पहले आज आप खाली लीनियर का समझिए। अब माइनस थ्री का मल्टीप्लाई माइनस सॉरी वन में करेंगे, इन दोनों का मल्टीप्लाई करके कहाँ लिखना है हमको, यहाँ पर minus three into one minus three, और इसका साइन चेंज करके जो आंसर आएगा वो ये क्या आएगा, थ्री माइनस वन टू। फिर इसका मल्टीप्लाई इसके साथ करेंगे, minus three into two minus six, फिर साइन चेंज कर देंगे तो क्या हो जाएगा थर्टीन। फिर इसका माइनस थ्री का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे माइनस थर्टी नाइन, और फिर साइन चेंज होगा तो ये हो जाएगा फोर्टी टू। ठीक है, तो यहां से एक्स स्क्वायर आएगा क्वोशेंट में और ये हो जाएगा प्लस के टू एक्स प्लस थ्री, क्योंकि एक पावर एक्स से डिवाइड करेंगे नेचुरली एक्स स्क्वायर आएगा और जो रिमाइंडर होगा वो हो जाएगा आपका फोर्टी टू।
अब कुछ कुछ क्लियर हो रहा होगा। चलिए अब मैं और पावर फोर वाले का एग्जाम्पल लूंगी। ये तो क्यूबिक है, बाई क्वाड्रेटिक इक्वेशन ले लेते हैं कोई, x raise to power four minus three x cube लिख सकते हैं कुछ भी, क्योंकि अब वैदिक मैथ के हिसाब से हम कोई भी डिवीजन इजीली कर सकते हैं। अब इसको हम डिवाइड करेंगे x माइनस फोर से, थोड़ा थोड़ा बढ़ाते जा रहे हैं, ठीक है। अब माइनस फोर आपको यहाँ लिखना है, आपको पता चल गया कि सबसे पहले आपको क्या लिखना है, ये, और इसके कॉफिशिएंट लिखें, एक्स पावर फोर का one minus three seven five और ये हो जाएगा सेवन। सारे कॉफिशिएंट्स को हम लोगों ने कहाँ लिखा है, नीचे। अब सबसे पहले क्या मल्टीप्लाई करेंगे, minus four into one, it is equal to minus four. Sign change, अगर यहाँ प्लस हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, one, minus four into one minus four. दरअसल आप लोग बुक में पढ़ते हैं और बुक में पढ़ने पे क्या ये डिजिट्स लिखी रहती हैं, लेकिन नहीं समझ में आती हैं ये कहाँ से आ रही हैं। फिर देखिए next minus four into eleven minus forty four. जब तक कोई समझाता नहीं है तब तक ये प्रॉब्लम रहती है। फिर minus four into forty nine, फिर इसमें मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो जाएगा माइनस वन नाइन्टी सिक्स। फिर इसको प्लस कर दें, ये हो जाएगा टू हंड्रेड थ्री। तो ये जो सिंगल है लीनियर इक्वेशन, यहाँ से क्या होता है, ये रिमाइंडर हो जाएगा और यहाँ से क्या आएगा, क्वोशेंट। तो ये हो जाएगा आपका x cube plus x square, क्योंकि इससे एक पावर हम लोग कम कर देते हैं, और ये हो गया eleven x plus forty nine. This is the quotient and remainder two zero three. ठीक है, और एक और एग्जाम्पल दे देते हैं। चलिए थोड़ा x माइनस फाइव से डिवाइड करके और दिखाते हैं क्या होता है। देखिए लिख लिए cubic x cube minus three x square plus ten x, इसको डिवाइड करेंगे हम लोग x माइनस फाइव से। ठीक है, अब इसके लिए क्या है, वही सेम रूल तो वही चलेगा, माइनस फाइव से डिवाइड करना है और यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, one minus three ten minus seven. ठीक है, ये तो रिमाइंडर में चला जाएगा। बाकी चीजें यहाँ देखिए, minus five into one minus five. ठीक है, साइन चेंज करके यहाँ लाएंगे, प्लस टू करेंगे तो ये क्या हो जाएगा फाइव, ये तो वन एज इट इज आ जाता है, five minus three two, minus five into two minus ten, फिर साइन चेंज हुआ ten plus ten twenty, twenty into five minus hundred, sign change hundred minus seven ninety three. तो आप आराम से लिख सकते हैं, आपका क्वोशेंट आ गया x square plus two x plus twenty and the remainder is ninety three.
मेरे ख्याल से अब आपको Vedic maths से लीनियर से डिवीज़न आ जाएगा, आप आराम से कर सकते हैं।